Deep down का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Deep down का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो कोई बहुत गहरी चीज़ होती है, बहुत गहराई में नीचे कहने के लिए हम Deep down कहते हैं। इसके अलावा कई बार जो हम अंदर से कुछ बहुत ही गहरा महसूस कर रहे होते हैं, यानी कि जो चीज़ असलियत में या वास्तव में होती है या अंदर ही अंदर होती है, तो उसको भी Deep down कहा जाता है। यानी कि कोई भी फीलिंग है, कोई भी बिलीफ या नॉलेज है जो आप डीपली स्ट्रांगली इंटरनली महसूस करते हैं, उसके लिए Deep down कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहें कि उसने खुश होने का दिखावा किया लेकिन अंदर ही अंदर वह सचमुच दुखी था, तो आप कह सकते हैं he pretended to be happy but deep down he was really sad. या अगर आप ये कहना चाहें कि अंदर ही अंदर वह जानती थी कि उसने सही निर्णय लिया है, तो आप कह सकते हैं deep down she knew she had made the right decision.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।